जय श्री कृष्णा भक्तों, हमारे B S Sharma Bhardwaj channel में आप सभी भक्तों का स्वागत है। भक्तों, आज जो है पुत्रेष्ठी कथा की चौथे दिन की कथा का हम प्रारंभ कर रहे हैं। आप सभी परमात्मा श्री नारायण का, गणेश जी का ध्यान करते हुए कथा श्रवण करें। वृंदावन बिहारी लाल की जय। गजाननं भूतिगणादिसेवितं कपेत्थयम्बुफलचारुवक्षणम् उमासुतं शोकविनाशकारिकं नमामि विघ्नेश्वर पादपङ्कजं। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुर्साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। सर्वप्रथम भगवान श्री राधा कृष्ण के चरण कमलों प्रणाम करके श्री व्यास जी महाराज, सरस्वती देवी एवं सदगुरुदेव के चरणों का ध्यान करते हुए अपने माता पिता सभी पूजनों का आशीर्वाद लेते हुए भगवान शिवा की प्यारी मुरली मनोहर से प्रार्थना करते हैं, गोविंद हमको सद्बुद्धि देना, धर्म का रास्ता दिखाना, अपनी भक्ति और कृपा दृष्टि सदा बनाए रखना। बोले वृंदावन बिहारी लाल की जय। भक्तजनों, व्यास जी महाराज ने श्री सूत जी महाराज को हरिवंश पुराण पुत्रेष्ठी कथा का उपदेश दिया था, अठारह पुराणों का दिया था। आज जो है व्यास जी महाराज ने किस तरह से अठारह पुराणों की रचना करी उसका वृतांत भी सुना रहे हैं। श्री सूत जी महाराज कहते हैं, ऋषिवरों, एक दिन व्यास जी महाराज चिंताग्रस्त होकर के नदी के किनारे बैठे हुए थे। उसी समय पर देव ऋषि नारद जी का आगमन हुआ। नारद जी ने आकर के व्यास जी महाराज को प्रणाम किया। व्यास जी ने नारद जी का पूजन करा। नारद जी कहते हैं कि हे व्यास जी, यदा धर्मादया चाता मुनि ब्रजानुकीर्तता न तथा वासुदेवस्य महिमा हनुवर्णता। आप तो भगवान की कथा का वर्णन करने वाले हो। हे व्यास जी महाराज, आपने अर्थ धर्म काम मोक्ष चारों पुरुषार्थों का वर्णन किया, फिर आपको कौन सी चिंता है? व्यास जी महाराज कहते हैं कि मुनिवर, जिस मनुष्य की वाणी में भगवान के जगत चरित्र यश का वर्णन नहीं करती, वो कूड़ा घर के समान होती है।
भगवान ज्ञानी पुरुष वैसे ही संपर्क इस संसार में नहीं रखते जैसे कमल जल के अंदर नहीं रखता है, हंस जो है काक तीर्थ में नहीं रहते हैं। भगवान के निर्मल गुणों का वर्णन करने वाली रचना यदि अशुद्ध भी हो तब भी वो शुद्ध हो जाती है। भगवान का नाम चाहे कैसे भी टूटे फूटे अक्षरों में कैसे भी लिया जाए, भगवान का नाम भाव से लिया जाए, कुभाव से लिया जाए, हमेशा मंगल ही करता है। क्योंकि तभी तो कहते हैं मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवंसु दशरथ अजिर बिहारी, भाव कुभाव अनक आलसहु, नाम जपत दिश मंगल दसहु। चाहे भगवान का नाम, नारायण का नाम, शिवजी का नाम भाव से लिया जाए, कुभाव से लिया जाए, हमेशा मंगल ही करता है। भक्तों, व्यास जी महाराज से नारद जी ने कहा कि व्यास जी, आपके मन में किसी भी प्रकार की संताप प्रताड़ना नहीं होनी चाहिए। मेरे नारायण तो बड़े ही दयालु हैं, मेरे नारायण ऐसे दयालु हैं, एक नर से नारायण बना सकते हैं। मेरे नारायण एक साधारण जीव को भी दो स्थान दे सकते हैं जो देवताओं को भी दुर्लभ नहीं। हे व्यासी, मेरे नारायण के बराबर कोई ऐसा दयालु नहीं जो इतनी कृपा का सागर हो। एक दासी पुत्र को, जो दासी पुत्र झूठन खाता है, ब्राह्मणों की झूठन खाता था, संत ऋषि मुनियों की झूठन खाता था, उसे देव ऋषि नारद बना सकते हैं। कितना प्रभाव है, इंसान नर से नारायण क्यों नहीं हो सकता। नारद जी कहते हैं, इदम ही पुरुषस्य ऋतस्य वा शतस्य सुतक्त च बुद्धिदित्यो। इस विषय में मैं आपको अपना पुनर्जन्म सुनाता हूं, मैं पूर्व जन्म में क्या था। नारद जी कहते हैं कि व्यासी महाराज, मैं पूर्व जन्म में इस स्थिति में नहीं जो पूर्व ब्रह्म कल्प था, अब इस समय बेवस मनवंतर चल रहा है, इससे पहले जो मनवंतर था, कल्प था, जो पहले ब्रह्मा की सृष्टि थी, उस समय पर मैं एक नगर में एक दासी का पुत्र था। मेरी माँ जो है एक ब्राह्मण के घर झाड़ू पोछा का काम करती थी। मेरी पांच वर्ष की अवस्था थी। पांच वर्ष की अवस्था में ही मैं अपनी माँ के साथ उस ब्राह्मण के घर चला जाता था।
ब्राह्मण जो है, ब्राह्मण के घर पर संत ऋषि मुनि आते रहते थे। ब्राह्मण भगवान श्री हरि की कथा सुनाता रहता था। ब्राह्मण के घर माँ के साथ जाता, मेरी माँ वहाँ झाड़ू पोंछा करती, ऋषि मुनियों के कपड़े साफ करना, बर्तन साफ करना, जूतन साफ करना, मुझे वहीं पर खाने को मिल जाता था। मैं भी माँ के साथ चला जाता, सत्संग सुनता। नोचित कश्चिदाचार उशिष्ट भोजने सोना, जो मुझे पात्रों में बचा हुआ भोजन मिल जाता था, उन भोजन को मैं खा के तृप्त हो जाता था। इस प्रकार से मेरा उद्धार होता गया, मुझे वापस सत्संग प्राप्त हुआ। एतत् सूचितम ब्रह्म त्राप चिकित्सम यदि सुरे भगवती कर्म ब्रह्मणि भावितुम। संसार में तीनों प्रकार की औषधि एक ही है। तीन प्रकार के ताप संसार में होते हैं, देविक, देहिक और भौतिक। तीनों प्रकार के तापों को दूर करने वाली जो औषधि है वो केवल क्या है? सत्संग, प्रभु की भक्ति। सत्संग दिव्य औषधि है। भगवान की कथा सुनना दिव्य औषधि है। इसलिए भगवान के चित्र को श्रवण करने से अलावा कोई दूसरा साधन हो ही नहीं सकता। नारद जी कहते हैं कि हे व्यास जी, एवं निशम्य भगवान देवर्षि कर्म च भूय प्रशितं ब्रह्मं व्यास सत्यवती सुतः। हे व्यास जी, हे सत्यवती पुत्र, मैं अपना पूर्व जन्म का इतिहास तुम्हें कहां तक बताऊं। एक बार की बात है, चतुर्मास करने के लिए बहुत सारे ऋषि मुनि उस ब्राह्मण के घर आए थे। अब मेरी ड्यूटी लगा दी माने इन ब्राह्मणों के चरण दबाना, इनकी सेवा करना। मैं भी माँ के साथ ब्राह्मण के घर पर उन संत ऋषि मुनि ब्राह्मणों की सेवा करने लगा, उनके पात्र में बचा हुआ भोजन खाने लगा। इस तरह से मुझे भक्तों का सत्संग प्राप्त हुआ, भगवान के प्रति रुचि हो गई। जब चतुर्मास बीत गया, चार महीना बीतने के बाद में वो संत ऋषि मुनि ब्राह्मण के यहाँ से जाने लगे, तब मैं उनके चरणों में गिर पड़ा कि भगवान आप तो जा रहे हैं, आप मुझे भी साथ लेकर के चलें, आपके बिना मैं रह नहीं सकता, मुझे भक्ति का रस चाहिए, मुझे सत्संग चाहिए।
पांच वर्ष की अवस्था में, और बच्चे तो खेलते कूदते हैं, मैं प्रभु की भक्ति कर रहा हूं। मेरी भक्ति देख करके वो संत बड़े प्रसन्न हुए। उन संतों ने मुझे उपदेश दिया, मुझे मंत्र दे दिया, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। पुत्र तुम इसका जाप करो, तुम यहीं पर रह करके प्रभु की भक्ति करो। जब तक तुम्हारी माँ है तब तक तुम्हारा वन में जाना उचित नहीं है, संन्यास लेना उचित नहीं है, क्योंकि माता पिता परमात्मा से बढ़कर के होते हैं। सब प्रथम माता पिता की सेवा करो, तब साथ में प्रभु की भक्ति करो, तभी सफल होगी। नारद जी कहते हैं कि व्यासी, अब संत ऋषि मुनि तो चले गए, अब मैं प्रभु की भक्ति करता रहता, ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का जाप करते रहता, प्रभु से कहता नारायण मेरे ऊपर कृपा करो। एक दिन मेरी माँ अंधेरे में ब्राह्मण की गाय का दूध दोने गई थी, वहां पर एक काला नाग पड़ा था, काले नाग पर पैर पड़ा, मेरी माँ को डस लिया और मेरी माँ की मृत्यु हो गई। माँ की मृत्यु के बाद में मैंने माँ का अंतिम क्रिया करी। उसके बाद अब तो मैं अकेला हो गया था, कोई बंदर नहीं था, मैं वन की तरफ चल दिया। वन की तरफ चल करके मैं जा करके नदी में स्नान करा, गंगा जी में स्नान करके ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का जाप करने लगा। एक दिन जो है कुछ वर्ष हुए, मेरी जवान अवस्था हुई थी। जवान अवस्था में एक दिन ध्यान करते करते परमात्मा की छवि मेरे हृदय में प्रकट हो गई, जो ऋषि मुनियों ने मुझे उपदेश करी थी। वो दिव्य छवि जिसमें शंख चक्र गदा परम धारण किए हुए मेरे मनोहर, जिनके होठ कमल हैं, हस्त कमल हैं, मुख कमल हैं, चरण कमल है, हृदय कमल है, नाभि कमल है, जिनको कमल की रूप की संज्ञा दी जाती है, वो परमात्मा मेरे हृदय में प्रकट हो गए। मुझे उस छवि को देख करके बड़ा ही आनंद आ रहा था। उस छवि के रूप में मैं ध्यान मग्न था। अचानक वो छवि मेरे हृदय से अंतर ध्यान हो गई। थोड़ी देर के लिए आई। आप भी भक्तों घर में भगवान का ध्यान करो, एक ना एक दिन आपके हृदय में भी वो छवि बनेगी। आपको अपने इष्ट देव की कृपा अवश्य प्राप्त होगी। नाथ जी कहते हैं मेरे हृदय में छवि आई, थोड़ी देर बाद अंतर्ध्यान हो गई। वो छवि के जाते ही मैं फूट फूट करके रोने लगा, हे नारायण, हे मेरे गोविंद, तुम कहाँ चले गए, तुम कहाँ चले गए, मैं जी नहीं सकता, मैं जी नहीं सकता।
मुझको रोते हुए देख करके उसी समय आकाशवाणी हुई कि हे पुत्र, अभी संसार के शरीर का बंधन है, इस शरीर से तुम परमात्मा से नहीं मिल सकते, इस शरीर को त्याग करके तुम परमात्मा को प्राप्त होंगे। आकाशवाणी सुनकर के मन को शांति हुई। अब मैं दिन और रात मृत्यु की प्रतीक्षा करने लगा कि कब मेरी मृत्यु हो, और अकाल मृत्यु कर नहीं सकता। अकाल मृत्यु करना भी भक्तों पाप होता है, अकाल मृत्यु नहीं करनी चाहिए। मैं स्वयं जो है अकाल मृत्यु की नहीं मृत्यु की प्रतीक्षा करने लगा। अचानक एक दिन मृत्यु हो गई। नारद जी कहते हैं मृत्यु के बाद में मैं सीधा ब्रह्मलोक गया। ब्रह्म प्रलय काल का समय था, ब्रह्मा जी में लीन हो गया। परमात्मा के अंश से जब दोबारा सृष्टि की रचना हुई तब मैं ब्रह्मपुत्र बन के उत्पन्न हुआ, जो देव ऋषि नारद कहलाया। मैं दासी पुत्र देव ऋषि नारद बन गया, जिसको ब्रह्मा विष्णु महेश स्वयं आदर सम्मान देते हैं। ऐसा जो हर समय परमात्मा के पास रहता है, कभी किसी भी देवता के दर्शन कर सकता है, त्रिदेवों का दर्शन हर समय प्राप्त होता रहता है। ये केवल मेरे गोविंद की कृपा है। एक दासी पुत्र को देव ऋषि नारद बना दिया, तो इंसान नर से नारायण क्यों नहीं हो सकता? नारद जी कहते हैं ऐसे परमात्मा का जो व्यक्ति ध्यान नहीं करता उसके बराबर कोई मूर्ख नहीं है। वो मनुष्य जानवर की समान है। कैसे नारायण को छोड़ करके संसार की मोह में भटकता रहता है। मेरे प्रभु की भक्ति में कोई नियम नहीं है, कोई पैसा नहीं लगता, केवल आपका मन होना चाहिए, आपका भाव होना चाहिए। मेरे नारायण ये नहीं कहते कि अमीर है या गरीब है या तू क्या जात है, ना जात देखते ना धन देखते, वो केवल आपका भाव देखते हैं, आपकी भक्ति देखते हैं। आप संपूर्ण भाव से समर्पित तो हो जाओ। आपके परिवार वालों को भक्तों, आप जो आरती करते हैं, आरती में आप क्या कहते हैं? ताने माने दाने सब कुछ है तेरा, स्वामी सब कुछ है तेरा, तेरा तुझको अर्पण क्या लागे मेरा। हम नित्य प्रति कहते हैं, परमात्मा को भी धोखा देते हैं कि सब कुछ तुम्हारा है, और अभी बारी आ जाए नहीं आपको जी मंदिर की सेवा हो रही है, जब आप सामर्थ्यवान हैं, लाखों रुपया आ रहा है, मंदिर की सेवा होनी है, चलो आप जो है इसमें हजार रुपया दे दो, ब्राह्मण को दान करना ये दे दो, किसी गरीब को भोजन कराना ये भोजन करा दो।
आप कहेंगे नहीं नहीं हमारी इतनी सामर्थ्य है जी, उस समय पर धन भी नहीं निकलता। अपनी शक्ति के अनुसार तो करो, ये धन तो उन्हीं का है ना। अभी बीमारी हो जाती है, डॉक्टरों को यूं चले जाते हैं, शराबों में हम लाखों रुपए खर्च कर देते हैं, डॉक्टरों को भी थोड़ा सा कुछ हो जाता है चले जाते हैं। इसलिए वो पैसा जो जाना है, जो धन जाना है, लक्ष्मी नारायण की है, लक्ष्मी को दुरुपयोग में मत जाने दो। अगर आपका आज हजार रुपया जाना ही है तो आप उसे क्यों ना सेवा में खर्च करो, भक्ति में खर्च करो, दान पुण्य में खर्च करो, जिससे उस लक्ष्मी का कहीं गलत जाने का समय नहीं बनेगा। और आप भक्ति में लगाओगे, धन को पहले से ही खर्च करोगे, जो शक्ति के अनुसार, हम ये नहीं कह रहे कि बच्चों को पेट काट करो, कहा गया है वैसे तो अपना दशांश दान करना चाहिए, पर सामर्थ्य के अनुसार आप निकालते रहो, जिससे जो आपका पैसा जब आप निकालते रहोगे तो ना घर में कोई बीमारी आएगी, ना वो गलत जगह जाने के लिए रास्ता बनेगा। और वो दान करते हैं वो कई गुना होकर के आपको वापस आ जाता है। भगवान कई किसी ना किसी रूप से वापस कर ही देते हैं। इसलिए हमेशा सामर्थ्य के अनुसार प्रभु की भक्ति के प्रति, प्रभु के प्रति, गरीबों की सेवा में, धर्म कर्म में यथाशक्ति दान जरूर करो। जितना सामर्थ्य है थोड़ा सा दान निकालते रहो। ये लालच मत दो, ये हमारा काम हो जाएगा जी, हम जब प्रभु आपको ये सेवा देंगे। मंदिर जाते हैं, मंदिर में जाकर के परमात्मा से कहते हैं प्रभु हम आपकी शरण में आए, हमारा ये काम हो जाए, हम आपको एक सौ रुपए का प्रसाद चढ़ाएंगे। भगवान को भी लालच दिया हुआ तो उन्हीं का है। आप सेवा करो कि हम सेवा करेंगे, आपकी शरण में रहेंगे, ये हमारी इच्छाएं से पूरी कर दो। उनसे सौदेबाजी तो मत करो, आप केवल उनके ऊपर डाल दो, ये आपको काम करना ही पड़ेगा प्रभु, हम ये अपनी इच्छा आपके प्रति रख रहे हैं, ये कामना मनोकामना आपको पूरी करनी पड़ेगी। देखना आपके नारायण, आपके इष्ट आपकी मनोकामना क्यों नहीं पूरी करते हैं, परंतु पूर्ण भाव से, मन में कोई अविश्वास नहीं होना चाहिए, कोई शंका नहीं होनी चाहिए, पूर्ण श्रद्धा के अनुसार अर्पित करो तो मेरे नारायण जरूर आपकी कामना पूरी करेंगे, मेरे नारायण जरूर आपकी इच्छा पूरी करेंगे। कहते ना, जाकी रही भावना जैसी, प्रभु मूरत तिन देखी तैसी। जिसकी जैसी भावना होती है उसी भावना से परमात्मा को अर्पित होता है और उसकी इच्छा भी उसी तरह से पूरी होती है।
आप देखना, आज श्रद्धा भाव से, पूरी भक्ति भाव से इस कथा को सेवन कर रहे हैं, आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। इसे पूरे भाव से सुनना, मन में शंका मत लाना। मेरे नारायण को माखन मिश्री का भोग लगाओ, देखो आपकी इच्छा कैसे पूरी नहीं होती है। मेरे नारायण को, मेरे केशव को जो है माखन बहुत ही प्यारा है। जो अच्छा अच्छा भोजन है आप अपने घर में बनाते हैं, वो केशव को भी लगाओ। आप बाजार जाते हैं, शॉपिंग करने जाते हैं, बच्चों के लिए अपने लिए कपड़े खरीदते हैं, तो मन में एक ये भी ध्यान रखो, हमारे घर पर मेरे नारायण बैठे हैं, मेरा लड्डू गोपाल बैठा है, उनके लिए भी एक पोशाक खरीदूं। सबसे पहले उनके लिए खरीदो। आप घर में आते हो, नए नए कपड़े लेकर के आते हो, सभी को कपड़े देते हो, मेरे नारायण देख रहे हैं कि ये मेरे लिए कुछ कर ही नहीं रहा। जब तुम उनके लिए नहीं कर रही तो वो तुम्हारे लिए क्या करेंगे? दिया हुआ उनका सब कुछ है। आप कहते हो परमात्मा को कोई जरूरत नहीं है, तो क्या जैसे माता पिता ने आपको घर दिया, मकान दिया, फिर क्या बुढ़ापे में उन्हें पूछोगे नहीं? क्या उनके लिए कुछ फर्ज नहीं है आपका? दिया हुआ माता पिता का ही है, पर वो भी बच्चों से आस लगाते हैं। चाहे माता पिता के दिए हुए पैसे ही आप पिता के लिए कुछ ला देते हैं, माँ के लिए ला देते हैं, तो कितने प्रसन्न होते हैं। इसलिए आप जो है नारायण के लिए लेकर के जरूर आओ, अपने लड्डू गोपाल के लिए लेकर के जरूर आओ। देखा देखना वो भी कैसे आपकी हर इच्छा पूरी करते हैं। उनका भी मन बनेगा कि मैं अपने भक्त की इच्छा पूरी करूं, ये मुझे बेटा मानते हैं, इनको मैं बाल गोपाल दे दूं, अपने लिए एक भाई बना दूं, जो बाल गोपाल इनके आंगन में खेले। ये मुझे भाई मानते हैं, भाई बनकर के इनका सहयोग जरूर, ये मुझे बेटा मानते हैं तो बेटे की तरह फर्ज निभाऊं। आप निभाओगे तो वो निभाएंगे, क्योंकि हाथ ताली दोनों हाथों से बजती है, एक हाथ से नहीं बजती। इसलिए आप नारायण की शरण में पूरी श्रद्धा भाव से जाओ। कुछ भी लाते हैं, मिठाई लाते हैं, फल लाते हैं, उनको खिलाओ, उनको खिला करके उनका हिस्सा निकालो, फिर उसे प्रसाद रूप में ग्रहण करो। देखना आपको आनंद आएगा। आप करके तो देखो भक्तों। भगवान ने स्वयं कहा है, भाव का भूखा हूं मैं, भाव ही बस सार है, भाव से मुझको वजह भव से बेड़ा पार है। अन्न धन और वस्त्र भूषण कुछ न मुझको चाहिए, भाव से एक पुष्प दे वो भी मुझे स्वीकार है। भाव बिन कोई कुछ देता है, मैं कुछ लेता नहीं, भाव से के फूल दे वो मुझे स्वीकार है।
बांध लेते भक्त मुझको प्रेम की जंजीर में, इसीलिए इसी भूमि पर होता मेरा अवतार है। भाव भाव रखो, भाव से आप करो, जो भी सिद्धाय उसे करो, उनको भेंट दो। देखना मेरे नारायण जरूर आपकी इच्छा पूरी करेंगे, आपके हर कार्य सिद्ध करेंगे, आपकी हर परेशानी का अंत करेंगे, आप देखना शीघ्र करेंगे। भक्तों, भगवान नारायण की कृपा आप सभी पर बनी रहे, यही प्रार्थना के साथ आज की कथा का हम विश्राम करते हैं। वृंदावन बिहारी लाल की जय, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।